Hello friends, welcome back to my channel. Friends, I am doctor Sonia Singh and you are seeing my YouTube channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आई हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आजकल एक समस्या बहुत ही कॉमन हो रही है। बच्चे हो या बड़े, अधिकतर इस समस्या से ग्रसित हैं कि उनमें थोड़ी थकावट, कमजोरी और आलस सा होता है, जिससे कि वे अपने काम करने में असहज महसूस करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको ऐसी ही बीमारी का उपचार बता रही हूँ और मैं यह भी बताऊंगी कि ऐसी कौन सी सब्जी या फल है जिसे खाने से आप इन बीमारियों का दूर को दूर कर सकते हैं और वे कौन-कौन सी बीमारियां हैं और वह किस-किस बीमारी में आपको फ़ायदा पहुंचा सकता है। तो आप वीडियो स्किप किए बिना पूरी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि आजकल बच्चों और बड़ों में खून की कमी अक्सर सुनने को मिल जाती है कि हीमोग्लोबिन कम हो रहा है, तो इसकी वजह से वीकनेस, एनीमिया की बीमारी हो जाती है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको चुकंदर को अपने खाने में शामिल करना होगा। और चुकंदर का सेवन आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। यह आपको लगभग सभी मौसम में मिल जाएगा और ज़्यादा महंगा भी नहीं आता, सस्ती ही सब्जी है। और यह कई गुणों से भरपूर होने के कारण डॉक्टर इसे आपको अपनी डाइट में शामिल करने की सलाह देते हैं। और इसे खाने के बहुत ही फ़ायदे होते हैं जो कई बीमारियों से बचाए रखने में आपकी मदद करते हैं। चुकंदर खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा तेज़ी से बढ़ती है और हीमोग्लोबिन की कमी से बचने के लिए खाने में चुकंदर को शामिल करने की आपको सलाह दी जाती है। फ्रेंड्स, चुकंदर खाने से कैंसर होने का खतरा भी कई गुना तक कम हो जाता है। दरअसल चुकंदर में कैंसर को जन्म देने वाली कोशिकाओं को नष्ट करने का गुण पाया जाता है। इसके साथ ही साइंटिस्ट ने यह भी देखा है कि चुकंदर खाने से प्रोस्टेट कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर की आशंका काफ़ी हद तक कम हो जाती है। चुकंदर के सेवन से आपकी स्किन में काफ़ी ताजगी आती है और कांतिमय बन जाती है। और चुकंदर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट आपकी स्किन को निखारने में और एंटी एजिंग एजेंट के रूप में कार्य करते हैं। इससे आपकी त्वचा खूबसूरत तो बनती ही है, उसकी झुर्रियों की समस्या में भी आपको निजात मिल जाती है। चुकंदर में कैल्शियम पाया जाता है जो आपके दांतों के लिए होता है और यह जोड़ों के दर्द या हड्डियों की कमजोरी की समस्या से भी पीड़ित हैं तो चुकंदर को भोजन का हिस्सा ज़रूर बनाएँ। चुकंदर को आप जूस की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चुकंदर का जूस आप संतरे, मौसमी, गाजर और उसमें चुकंदर मिलाकर भी आप इसका सेवन कर सकते हैं और चाहे तो आप इसे सलाद की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल करने से आपके बालों के झड़ने की समस्या में फ़ायदा मिलता है और बालों की चमक भी बरकरार रहती है। और फ्रेंड्स, अगर आपके शरीर में कहीं पर भी सूजन आ गई हो तो आपको चुकंदर का सेवन ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि आपको शरीर में कहीं भी आई हुई सूजन से निजात मिल सके। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। तो आज ही आप चुकंदर को घर ले आइए और इसका सेवन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि यह ऑल इन वन है, सभी बीमारियों से आपको निजात दिलाएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Bye bye.